नमस्कार, मैं हूं प्रदीप और आपका X Y Zee Pradeep channel पर फिर से स्वागत है। तो अगर आप वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जो patanjali मेगा मार्ट जॉब के नाम पर फ्रॉड हो रहा है वो कैसे किया जा रहा है और क्यों किया जा रहा है, क्या ये रियल है या फेक। तो जैसा कि आप लोगों को भी हो सकता है एक टेक्स्ट मैसेज आया हो कि patanjali मेगा मार्ट में आपके ज़िले अनुसार भर्ती हो रही है और उसमें एक मोबाइल नंबर लिखा रहता है, उस मोबाइल नंबर पर आप संपर्क करें। तो मेरे पास भी एक ऐसा ही मैसेज आया था, तो मैंने उस पर कॉल करके उनसे बात किया, उसके बाद सारी डिटेल्स उनकी निकाली और मैंने उनके ऑफिस तक भी विज़िट किया। विज़िट करने के बाद उसमें पता चला मुझे कि ये लोग सब फ़र्ज़ी हैं और वो फ़ोन पे जब उनसे बात की मैंने तो उन्होंने पैसे की पहले ही डिमांड कर दी और कहा डॉक्यूमेंट्स लेके आना और रजिस्ट्रेशन फ़ीस के नाम पर उन्होंने पैसे की डिमांड की। तो मुझे कुछ डाउट लगा तो मैंने ऑफिस में विज़िट किया। विज़िट करने के बाद पता चला कि ये लोग सिर्फ़ और सिर्फ फ्रॉड कर रहे हैं। ना ही कोई patanjali मेगा मार्ट में वैकेंसी निकली है और ना ही ये कोई जॉब दे रहे हैं। ये बस जॉब के नाम पर, रजिस्ट्रेशन के नाम पर आप लोगों से पैसे ऐंठ रहे हैं। आपको बार बार कॉल कर रहे हैं कि आपका, आपने फॉर्म भरा था, आपका सिलेक्शन हो गया, आप आ जाइए, आप डॉक्यूमेंट्स ले आइए, रजिस्ट्रेशन फ़ीस पे कर दीजिए, आपका आपकी भर्ती आपके ज़िले में हो जाएगी, आपके ब्लॉक में जॉब लग जाएगी। ऐसा कुछ नहीं है। जब भी हम कहीं जॉब सर्च करते हैं तो कुछ बेसिक डिटेल्स हम कहीं ना कहीं फिल कर देते हैं, जैसे हमारा नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और हमारा एड्रेस। तो ये लोग जो होते हैं ये वहीं से हमारा, हमारी सारी डिटेल्स निकाल कर और हमें मैसेज और कॉल करते हैं। तो ऐसा जब भी आप जॉब सर्च करें तो कोई एथेंटिक जगह पर सर्च करें, कोई फ़र्ज़ी वेबसाइट या फ़र्ज़ी ऐप के चक्कर में पड़ के आप अपनी बेसिक डिटेल वहाँ पर ना फिल करें, क्योंकि उन्हीं बेसिक डिटेल से आपके साथ धोखाधड़ी हो सकती है, जो कि इस समय बहुत ही ज़्यादा प्रचलन में है। तो आशा करता हूँ कि इस वीडियो में आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।